कि देखिए ये 12 रेसिस्टर्स हैं ये क्यूब के साइड के तौरा रिप्रेजेंटेट है ये क्यूब है ये क्यूब का प्रतियक साइड समझिए एक रेसिस्टर है और सबका वैल्यू सेम है स्मॉल आर है सबका वैलू सेम है आर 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 सबका सेम है ए और एफ के बीचे डियागनली अपोजित गॉर्णर के पीच का एकि वैलेंट रेसिस्टर्स हमकों भी करना है अब तरह सोचिए इस प्रावलेंट को हम कैसे बना सकते हैं अगर यह करेंट जाएगा आई सबोच पीजिए कि आई क झेल क्रिकर सब्सक्राइब इस से बोकर जा रहा है तो आई कितने भाला में बटेगा के इस धर से जाएक पर टा कि एर ऐ सकते हैं है । या स्मेट्रिकल ही या स्मेट्रिकल ही अगर तो तो अग्णल पीलाते हैं तो यह दिते हैं, कि यह पुरा पार्ट रीक है स्मेट्रिकल लग रहा है इसका मतलब है कि जितना potential drop B पर होगा, उतना ही potential drop D पर होगा और उतना ही potential drop X पर होगा. उतना ही potential drop होगा इसके मतलब B, D और F जो होगा इक भी potential point हो, बढ़ जाने मतलब नौल गैसे जो तो देखिए यह point A है और यह कोई एक point हम ले रहे है, यह point B, B हो सकता है B है और D है और H है, च्योंकि B, D और H इकी potential point है, having the same potential, तो हम A को B से मिलाए, A को D से मिलाए, A को H से मिलाए, अर्था, B, D और H इकी potential point होगा, और A के साथ जगा हुआ होगा, तो यह तीनो पैराडल में होगा, यह तीनो पैराडल में होगा, छिक उसी प्रकार से, पुल करेंट आई अगर जा रहा है अंदर में पुल करेंट आई आ रहा है तो बात भीडी कर ला है जब इन कमी करेंट आई है तो और गोई करेंट भी आई ही बुड़ा चाहिए अब यहां देखिए कि करेंट जा रहा है इधर से, इधर से करेंट जा रहा होगा I by 3, और इधर से करेंट आ रहा होगा I by 3, तर किनों मिलकर, इस प्रांच से करेंट जा रहा होगा, इस प्रांच से और इस प्रांच से, किनी प्रांच से यहां मिलना होगा, इसलिए यह तोट होगा E से यहां आ रहा होगा G से यहां आ रहा होगा C से तो देख रहे हैं कि C E C E और G तो इनकी पॉइंट हो यहां पॉइंट था यह सी है, यह ए और यह जी है, यह तिनों इनकी पुटनसे है, तो एप इन तिनों से मिला हुआ है, इसलिए यह तिनों भी पैडल में है, यह तिनों भी पैडल में हैं, अब बीच का देखिए, ही तान निला ओगा कुष से मिलन ला होगा और बिटीस मिलना होगा नोड़ी सी और अए शाहिए यही पड़ी सी capacitor गदी करूरे अब कद देखिये गाल और जांटोरा दीसे जीक्र भी आ dirt जाए-शी तोनों यहीं पर है इत्वास समर्म मिलना होगा उसी तरह से एस भी मिलना होगा आप दखिये एफ जी भी मिलना है ही से और यहीं है जिसलिए समय है यह देखिए फोर्जिंप कि टना है आप हे जाए तो नहीं, 3 दिन चाच बारा बारा रेसेस्टनस हैं, इसका मतलब है कि यह हो गया A point है, यह हो गया R by 3, टिनों को पैडल में जोड़े यह R by 6 और इस तिनों को पैडल में जोड़े तो R by 3, यह A था यह B था. इस लिए equivalent resistance क्या हो गया? R by 3 plus R by 6 plus R by 3, शीरी में हैं. So, this is 6, this is 2R plus R plus 2R, this is 5R by 6, this is your answer. अगला प्रॉब्लम देखें, A और D के वीच रिख्यूहरेंट रेसिस्टेंस निकालना है. यहां आप देख रहे हैं कि यह सरी रेसिस्टेंस बराबर बड़ाबर है. सब का बैलु आ रहे है, small R, small R, small R, small R, सब का बैलु आ है. तो हमको A और D के वीची की पहरेंट रसिस्टेंस निकालना है. आप देख रहे हैं कि यह स्मेटरिकल लग रहे है. यहां से अगर बाया पार्ट पो और दाया पार्ट पो लें, तो दोनों पार्ट एक दुसरे के सिमेट्रिकल है, एक दुसरे का मीरर इचेक्ट है, मीरर इमेज है, तो आप देख रहे हैं, इसका मतलब यह है, हमको A और D से, A को माली के हायर पोटेंशियल पर है, D लोवर पोटेंशियल पर है, A और D के बीच हमको निकालना है, equivalent resistance, तो इस तो जितना इधर जाएगा, उतनाही current इधर जाएगा, इस इजिछे कि यह दोनों पार्ट सिमेट्रिकल है, तो दोनों पार्ट सिमेट्रिकल है, सभोज किजीये कि अगर आई direct इधर जा रहे तो I करेंट इधर भी जाएगा, इसका मतलब कि जितना спonetial graph B पर होगा, उतनाह पॉदंजय ग्रॉप सी परोगे तो बी और सी को हम इकी पॉदंजय पॉइंट मान सकते हैं तो यहां ए है और हम बी और सी को इकी पॉदंजय पॉइंट मान नहीं है एक को इक पॉदंजय पॉइंट मान नहीं है एक ओ बी से मिलाए और एक को सी से मिलाए अर्थात यह दोनों पैलल में है यह और यह पैलल में है अब देखिए, सिमेट्री से जैसा E है वैसा ही F है, दोनों सिमेट्रीकल है, अर्थार जितना पोटेंशियल ड्रॉप यहां होगा, वो तना ही पोटेंशियल ड्रॉप इंदर भी गुआ है, इसलिए दोनों E और F को भी हमी की पोटेंशियल पॉइंट उन्माने, B से E पर आय है, C से F, अब तरह देखें, E और F की पोटेंशियल पॉइंट है, इसलिए इसका कोई महत्त नहीं है, यहां D है, अब E से D पर आए, और F से भी डीपर है, E से D मिला हुआ है, F से D मिला हुआ है, अर ताथ ये तोनों रेसिस्टेंस जो है, या भी पैरलल है, अब चरहां देखें, A और D के बीज भी एक रेसिस्टेंस लगा हुआ है, या भी आर है, या 2R हो गया, 2R हो गया, sorry, R by 2 हो गया, R by 2 हो गया, ये R by 2 है, ये R by 2 है, और ये भी R by 2 है, ये तिनों सिलीज में है, और उसके साथ एक रेसिस्टेंस आर भैलू का पैरलल में है, हमको निकालना है, A और B के बीज इक रेसिस्टेंस, अब क्या होगा ये, R by 2 प्लस R by 2 प्लस R by 2, इस थ्री R by 2, तो इसको हम लिख सकते है, इस थ्री R by 2, और ये क्या हो गया, R, इस दोनों को हम पैरलल जोड़ लेंगे, ये ये A point है, ये B point है, पैरलल जोड़ेंगे, इस रिवे ए, R 1 प्लस 1 by R 2, चिके, इस बीज इक बीज इक सूट 2 by 3 R, इस थ्री R, जोड़ेंगे, इस थ्री R by 5, इस थे उड़ेंगे एक प्रॉब्लेम फाल करते हैं, देखे इस प्रॉब्लेम को, इस प्रॉब्लेम में चार रेसिस्टर जुरा हुआ है एक बैटरी से, ये बैटरी थ्री गोल्ट का है, और हमें निकालना है यह बैटरी कितना करेंट सप्लाई किया, यह करेंट निकालना है, आई का वहलू क्या करेंगे कि इस तो पाइंट के बीच एक्टिवेयलेंट रेसेस्टेंस निकालेंगे। यहां बारा ओम और यहां बारा ओम दोनों पैरलल में होगा तो यहां का पोटेंशियल भीए है यहां का पोटेंशियल भीवी है तो यहां का पोटेंशियल भीवी होगा यहां का पोटेंशियल भीवी होगा यहां भी भीवी है यहां भी भीवी है चाहोगा बिए माइनस भीबी बिए माइनस भीबी यह सब जो होगा प्याडल में है, तो यह 12 वोम 12 वोम 12 वोम किनों प्यारल में है To सबसे फहरे क्या करेंगे विध्य प्यालेंगे इक्यूवیलैंट डेशिस्टेंस निकाले और इसके बाद हम करेंट निकाल लेंगे आई परावर भी वाई आगे तो हम क्या करें पहले हम एक्युवाइंट रेसिस्टेंस निकालते हैं कि हालेंटर रेसिसतесь अवफड ओ न कि अजय केड़ कि अजय करेंड से ये क्रास जए अ्यवारत कि भाडती इसऑ खेम अ काड़ ele रखे अवार हर क्रीज ¿skो मैं आखopa केस्को वार मिद्वन आखाव इस उन गार क्रीन ऐसें वार n थी घए पल डखाव फंद्ट इसनिने फीर थोória वार क्ज़ू ये च्रीजेस्ट लगे своwn तो थोपमदी खें जेमских तो है थितना द्या वगा है? 3वोल्ट. र कितना द्या हुगा है? 3वोल्ट. तो यह क्या हो जाएगा? 1mper is the answer. 1mper current is run by the battery. ठेकर तो अज बसुत रहें, thank you, thank you very much. कर दो लद वे लदक पुट हुआ जुआ है।